विदेशी बाजारों में कमजोर सेंटीमेंट के कारण भारतीय खाद्य तेल बाजार में भी गिरावट का दौर देखने को मिल रहा है। सीबोर्ड सोयाबीन और अर्जेंटीना एफओबी की कमजोर सेंटीमेंट से भारतीय खाद्य तेल बाजार में भी ग्राहकी का सपोर्ट नहीं मिलने से सोयाबीन तेल के भाव पर दबाव देखने को मिला है। दरअसल ऊंचे स्तरों पर सोयाबीन की आवक बढ़ने से भी सोया तेल में मंदी देखने को मिल रही है। इधर मूंगफली तेल में भी उठाव कमजोर रहने से भाव में मंदी आती दिखाई दी है। वहीं बात के करें हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सोमवार की, तो सोमवार को देश भर में सोयाबीन की आवक छह लाख पचपन हजार बोरी दर्ज की गई। इससे मध्य प्रदेश में आवक तीन लाख पच्चीस हजार बोरी की रही। प्लांटों की ऊंचे दामों पर खरीदी कमजोर रहने से प्लांटों द्वारा खरीदी भाव में 50 से 100 रुपए की गिरावट देखने को मिली है। प्लांट खरीदी सोयाबीन भाव चौवन सौ पचास से लेकर पचपन सौ पचास तक देखने को मिल रहा है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि खाद्य तेलों में विदेशी बाजारों में आ रही गिरावट का असर फिलहाल भारतीय बाजारों में देखने को मिल रहा है और ये अभी आगे जारी रह सकता है। Bureau report, market times TV.